चलिए यहाँ पे अब हम जानते हैं क्या U R L. U R L होता क्या है। सिंपल सी बात है, URL को समझाने के लिए मैं आपको वेबसाइट में लेकर चलता हूँ। मतलब हम जो है ऑनलाइन काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आपको बेसिक चीज़ें समझा देता हूँ। URL मतलब होता है Uniform Resource Locator. Uniform Resource Locator से मतलब यानी कि देखिए रिसोर्स का मतलब होता है संसाधन और लोकेटर मतलब ढूंढने वाला, ठीक है। और यूनिफॉर्म मतलब कॉमन, सभी चीज़ों, जैसे आप गूगल पर कुछ भी सर्च करते हो, कुछ भी सर्च करो तो आप जो है कुछ ना कुछ जो है टाइप करोगे, टाइप करोगे तो देखिए आप इस प्रकार से टाइप भी कर सकते हैं, W W dot Google, Google को ढूंढने के लिए भी गूगल डॉट कॉम इस प्रकार कर सकते हैं आप। या फिर आप कोई ट्यूटोरियल ढूंढना चाहते हैं तो डब्लू डब्लू डॉट, जैसे आप माखनलाल की वेबसाइट खोलना चाहते हैं तो M C U, M C U dot A C dot in, तो ये कंप्लीट क्या हो गया, ये तो हो गया डोमेन नेम। इसके पहले भी आपने देखा होगा इस प्रकार से लगा होता है एच टी टी पी, तो यहाँ पे इन सभी चीज़ों को बोलते हैं तो ये क्या बन जाएगा, URL. जैसे आप यहाँ देख सकते हैं URL हम किसे बोलते हैं, एच टी टी पी लगा है। एच टी टी पी मतलब एक प्रकार का प्रोटोकॉल है जो हाइपर टेक्स्ट जो होता है हमारा लिंकिंग वाला टेक्स्ट, उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने का काम करेगा कौन, एच टी टी पी। इसके साथ में एस भी लगा होता है, उसको भी हम देखेंगे अभी। फिर उसके बाद कॉलन लगा होता है, फिर आ, आपको डबल स्लैश लगे नज़र आते हैं, फिर W W W, W W W जो है रिसोर्सेज को एक जगह मतलब बड़े स्तर का एक डाटाबेस है जहां रिसोर्सेज आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। उसके बाद डॉट internet, ये हो गया डोमेन का नाम, मतलब कोई कंपनी संस्था जिसे हम पहचानते हैं internet में, उसका नाम हो गया। फिर कॉम, कॉम जो हो गया उसका टाइप हो गया। इन सभी चीज़ों से मिलकर जो बनता है वो होता है URL, जिसे हम बोलते हैं Uniform Resource Locator. तो हम यहाँ पे गूगल खोलते हैं सीधे, ठीक है, और गूगल खोलकर मैं आपको सिंपल बताता हूँ URL होता क्या है। देखिए आप यहाँ ऊपर जाइए, जो गूगल क्रोम खुला उसमें न्यू टैब में आप जाओगे, न्यू टैब में नीचे आप देखोगे तो आपको एक बॉक्स नज़र आ रहा है। देखिए ये बॉक्स दिख रहा है, इस बॉक्स को बोलते हैं URL बॉक्स। अब URL बॉक्स क्यों बोल रहे हैं, सिंपल सी बात, हम वहाँ पे क्या टाइप करेंगे, हम यहाँ W W dot M C U dot A C dot in इस प्रकार टाइप कर सकते हैं, ठीक है। और यदि वो देखिए यहाँ पे देखिए ये खुल गया। अब ये कैसे खुला है, इस एड्रेस के थ्रू। इस एड्रेस को मैं कॉपी करता हूँ और मैं सिंपल आपको नोटपैड में खोल के दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आप देखोगे ध्यान से, ध्यान से देखिए यहाँ क्या आया है, एच टी टी पी मैंने बताया था, एस भी रहता है, तो एस तो होता है एक सर्टिफिकेट हमको लेना पड़ता है सिक्योरिटी के लिए, एनक्रिप्शन यानी कि वेबसाइट से लेकर एंड यूज़र तक डेटा सुरक्षित रूप से जाए उसके लिए होता है एस। इसके बारे में बात करेंगे अभी। उसके बाद कॉलन होता है, डबल स्लैश होते हैं, फिर डब्लू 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 होता है, फिर M C U dot A C dot N in. अब देखिए एम सी यू मतलब क्या होता है, माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी इसका डोमेन का नाम हो गया, ठीक है। उसके बाद ए सी जो हो गया अकेडमिक, इन जो हो गया इंडिया का। तो ये सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है। कंप्लीट रूप से क्या कहलाता है, URL. इसके बाद में भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, जैसे आपको कीवर्ड के अनुसार सर्च करना है, पैरामीटर के अनुसार सर्च करना है, या फिर कोई क्वेरी है आपकी, तो ये सारी चीज़ें आपको कहाँ देखने को मिलती है, इधर पाथ वगैरह सब चीज़ें, ठीक है। जैसे मैं आपको दूसरा एड्रेस बताता हूँ, इसी में हम जो है क्या कर लेते हैं, कोई अन्य पेज में चले जाते हैं। कोई अन्य पेज में चले गए तो यहाँ पे इसको कॉपी करके देखिए आप अन्य पेज वाले URL को, आप यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ आपको देखने को मिलेगा, देखिए ये देखिए स्लैश के बाद एग्जामिनेशन एंड रिजल्ट दूसरा वेब पेज खुल गया है। और कुछ चीज़ उसके अंदर सर्च करना है तो आप जो है इसको क्लिक करो, तो आप देखिए यहाँ पे मैं इसको कॉपी करता हूँ नीचे वाले को, ध्यान से देखिए यहाँ पे देखिए एच टी टी पी जो आई पी एड्रेस है वो आ चुका है, क्योंकि हर एक व्यक्ति इस आई पी एड्रेस को याद नहीं कर सकता, तो वो क्या याद करता है, उसका नाम, जिसे हम बोलते हैं डोमेन नेम। तो डोमेन नेम के बैकग्राउंड में क्या चल रहा है, आई पी, ठीक है। उसके बाद देखिए उसका पेज का जो रिजल्ट है, उसके बाद index dot P H P मतलब जो वेब पेज है उसका नाम आ गया। तो इस प्रकार से आपको URL देखने को मिलता है। आप जैसे जैसे क्लिक करते जाओगे URL यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिंपल अगर बात करूँ मैं तो कोई सर्च रिजल्ट देखते हैं, जैसे हम चलते हैं कहाँ पर कोई चीज़ सर्च करते हैं। चलिए यहाँ पे मैं इसरो सर्च कर लेता हूँ, इसरो विकीपीडिया, इस प्रकार से विकीपीडिया में चलते हैं और यहाँ पे हम जो है विकीपीडिया में जाकर इसको क्लिक कर देते हैं, ठीक है। और विकीपीडिया में जाकर और कुछ आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए, जैसे देखिए आ, क्या सर्च करना है, चलिए यहाँ पे ये वाला सर्च कर लेते हैं, ठीक। इसको मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद आप चलोगे एंटर, तो नीचे जाओगे तो एच टी टी पी देखिए E N dot Wikipedia dot O R G, फिर उसके बाद स्लैश लगा विकी, फिर डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस। तो ऐसे URL का जो है ये संख्या बढ़ते जाती है। पाथ, इसको कंप्लीट पाथ बोलते हैं, मतलब किसी वेब पेज तक पहुंचने के लिए जो URL है वो कंप्लीट क्या कहलाएगा, उसका पाथ कहलाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं क्या URL के बारे में और विस्तार से। तो URL जैसे कि मैंने बताया, इसमें देखिए दो पार्ट में होता है, एक तो प्रोटोकॉल होता है, दूसरा जो होता है डोमेन का नाम होता है। और एक प्रकार से ये जो होता है Uniform Resource Locator, यानी कि एक प्रकार का यूनिक आइडेंटिफायर होता है। यूनिक मतलब होता है अलग, मतलब हर व्यक्ति अगर internet में है तो उसकी एक अलग पहचान है, वो किसके माध्यम से हो रही है, URL के माध्यम से, यानी कि उसी के माध्यम से हम उसको सर्च कर पा रहे हैं। ये चीज़ आपको पता चली। और ये जो है रिसोर्सेज को लोकेट करने का काम करता है, कहाँ पर, internet पर। मतलब अगर हमको कोई भी चीज़ ढूंढना है तो हमको internet में URL टाइप करेंगे और जहाँ भी रखा होगा वो ढूंढ कर लाकर हमारे सामने प्रस्तुत कर देगा वेब पेज में, ठीक है। वेब पेज मतलब वेब ब्राउज़र में। एक प्रकार का वेब एड्रेस भी होता है, यानी कि internet का एड्रेस भी इसको बोल सकते हैं हम। मल्टीपल पार्ट्स में देखने को मिलता है, जैसे कि पहला होता है प्रोटोकॉल, जैसे हम बोले एच टी टी पी, दूसरा होता है डोमेन नेम, जैसे W W dot example डॉट कॉम, ठीक है। इसके बाद इसके अलावा कुछ भी हो सकता है। इसे हम डायरेक्टली एड्रेस बार में टाइप कर सकते हैं, हाइपर लिंक के थ्रू इसमें जा सकते हैं, ठीक है। किसी वेब पेज में बुक मार्क लिस्ट के थ्रू जा सकते हैं, ईमेल है और अनदर एप्लीकेशन। तो इन सभी के माध्यम से हम URL में जा सकते हैं। नेक्स्ट अगर देखें प्रोटोकॉल की बात करें तो प्रोटोकॉल मैंने बताया क्या होता है, प्रोटोकॉल HTTP होता है, एस भी लगा होता है पर HTTP मुख्य होता है। और जो डोमेन नेम होता है वो उसमें आईपी एड्रेस होता है, जैसे कि मैंने बताया अभी, चलिए मैं यहाँ दिखाता हूँ। देखिए जो वेब मतलब जो URL है उसके बदले में हमको इस प्रकार का आईपी एड्रेस भी देखने को मिलता है, ठीक है। और जो लास्ट में है जो पोर्ट होता है, पोर्ट बाय डिफ़ॉल्ट 80 चलता है, जैसे HTTP का 80 ही चलेगा, इस प्रकार 81 भी होता है। पर HTTPS का जो होता है कुछ एडवांस होता है, क्योंकि वो एनक्रिप्शन पे काम करता है, यानी कि सिक्योरिटी पे काम करता है। चलिए यहाँ पे देखते हैं कुछ सब डोमेन भी होते हैं। जब हम इस URL की बात करें, HTTPS लगा है, फिर डॉट लग, डबल कॉलन लगे, मतलब कॉलन लगा है, डबल स्लैश लगे, W W W dot Sarkar study waves dot com. चलिए इसको समझते हैं। पहला तो आपने देखें H T T P, H T T P होगा या फिर HTTPS होगा, इसके बारे में आगे बात करेंगे। ये होगा एक प्रकार का प्रोटोकॉल जो कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, यानी कि एक जगह दूसरी जगह जब इन्फॉर्मेशन भेजी जाती है हाइपर टेक्स्ट के रूप में तो कौन काम करता है वहाँ पे, HTTP। नेक्स्ट है सेमी कॉलन जो यहाँ पे लगा हुआ है, फिर उसके बाद स्लैश लगा है, डबल ये भी लगे हैं। फिर उसके बाद देखिए डोमेन नेम होता है जिसमें आपको W W W world wide web दिख रहा है, डोमेन नेम Sarkar Study Waves दिख रहा है, उसका टाइप जो दिख रहा है कॉम यानी कमर्शियल है। पोर्ट नंबर होता है, पोर्ट नंबर बाय डिफ़ॉल्ट 80 होता है, पर ये आगे पीछे भी हो सकता है, ठीक है। पाथ भी होता है, पाथ आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप कोई वेब पेज में जाना चाहते हैं तो इस प्रकार स्लैश स्लैश लगे होते हैं, उसे हम बोलते हैं पाथ। तो Parts of URL, सबसे पहले प्रोटोकॉल स्कीम होती है, जैसे HTTP होता है, मुख्य रूप से HTTP ही होता है और ये HTTPS के रूप में होता है कभी-कभी। तो ये देखिए F T P, F T P S हो सकता है, मेल टू हो सकता है, फाइल हो सकते हैं, सब क्या है, ये सब प्रोटोकॉल है। काम करने के अनुसार अलग-अलग प्रोटोकॉल यूज़ होते हैं। जैसे हम नॉर्मली वेब पेज सर्च करें तो हम क्या यूज़ कर लेते हैं, HTTP या HTTPS। परंतु यदि हमको जैसे फाइल ट्रांसफ़र करना तो मेल करना तो मेल टू, कुछ फाइल को फाइल से रिलेटेड कुछ काम करना तो फाइल, ठीक है। इसके बाद होता है होस्ट नेम या डोमेन नेम, जो पर्टिकुलर संस्था का नाम होता है internet पर, जिसे हम वेब एड्रेस भी बोलते हैं। जैसे आप बोल सकते हैं इस प्रकार से, इसे हम क्या बोलते हैं, डोमेन नेम। पोर्ट नेम की अगर बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट 80 यूज़ होता है, पर ये ज़रूरत के अनुसार चेंज हो जाता है, जैसे सिक्योरिटी में हम चेंज कर सकते हैं। पाथ मैंने बताया, पाथ मतलब सर्च क्यूरी जो होती है उससे मिलाकर पाथ बन जाता है। क्यूरी, जैसे हम कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं वेब पेज में, डायनेमिक वेब पेज है, उसके लिए हम क्यूरी देते हैं। पैरामीटर होता है, पैरामीटर मतलब कोई आ, तो मतलब हम जो है कुछ पर्टिकुलर पैरामीटर के अनुसार उसको सर्च लगा रहे हैं। फ्रेगमेंट की बात करें तो इस प्रकार से फ्रेगमेंट यहाँ देखने को मिलते हैं, जैसे विकीपीडिया में, विकीपीडिया में आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ से जाएंगे तो internet हिस्ट्री, यहाँ से इसका फ्रेगमेंट अलग हो चुका है, ठीक है। तो ये हो गए है किसके, URL के पार्ट। अब दो चीज़ हमको देखने को मिलती है, एक तो HTTP एक होता है H T T P S. तो एस और इसमें एस नहीं लगा, इसमें अंतर क्या है? तो नॉर्मली अगर देखें तो देखिए दोनों ही डाटा को रिट्राइव करने का काम करती है, भेजने का काम करती है वेब पर, परंतु दोनों में थोड़ा सा अंतर है। जो एस लगा है वो उसका मतलब होता है सिक्योर सॉकेट लेयर, यानी कि एस एस एल सर्टिफिकेट अगर आप ले चुके हो अपनी वेबसाइट के लिए तो आप जो है एनक्रिप्शन वहाँ पे देखने को मिलेगा। यानी कि जब आप अपना डाटा डालते हो तो वो एंड यूज़र तक कैसे जाएगा, एनक्रिप्ट फॉर्म में, यानी कि सुरक्षित रूप से वो जाएगा, कोई भी उसको हैक नहीं कर पाएगा, यानी कि आपकी वेबसाइट सुरक्षित रहेगी। किसके माध्यम से? एस के माध्यम से। एस मतलब होता है S S L, socket, secure socket layer, ठीक है। H T T P S जो होता है बहुत सारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, जैसे कि पासवर्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड नंबर और इसी से रिलेटेड डाटा जिससे, जिसमें अनऑथराइज्ड पर्सन जो है एक्सेस उसको ना कर पाए। H T T P S जो होता है, T C P I P, जो पोर्ट नंबर है वो फोर्टी फोर फोर्टी थ्री यहाँ पे यूज़ किया करता है बाय डिफ़ॉल्ट, और जो एच टी टी पी होता है वो पोर्ट नंबर एट्टी यूज़ करता है, ठीक है। दो चीज़ और होती है, URL हमने देखे, एक होता है U R I. U R I का मतलब होता है uniform resource identifier. Uniform resource identifier जो होता है बड़ा फॉर्म होता है, बड़ा, उसमें छोटा एक कमरा होता है जिसका नाम होता है URL. यानी कि URL किसके अंडर काम करेगा, यू आर आई के अंतर्गत, ठीक है। यू आर आई जो होता है एक प्रकार की स्ट्रिंग होती है, स्ट्रिंग ऑफ कैरेक्टर होता है, और जो रिसोर्सेस होता है उसको आइडेंटिफाई करने का काम करते हैं, उसी के बेस पे क्या काम करता है, URL काम करता है, ठीक है, नेविगेट करने का इधर उधर। तो ये हमने देखे यहाँ पे क्या क्या चीज़ें देखें, आपको समझ में आया होगा। हमने URL के बारे में विस्तार से बात की है, URL मैंने उपयोग करके भी बताया आपको। उसके बाद हमने जो है उसके पार्ट्स देखे, एच मतलब जो उसके क्या क्या पार्ट्स होते हैं मतलब URL के, और दो चीज़ और देखे हैं, एक तो एच टी टी पी देख ली थी, H T T P S देखे, URL और यू आर आई देखे। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।